नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? I hope so आप सब लोग स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। आज का टॉपिक है that mean there is a dead state. तो थर्मोडायनेमिक्स में आप लोगों ने सुना होगा कि system goes to the dead state, या हम लोगों ने सुना होगा कि जब जब भी आपको किसी प्रोसेस और साइकिल से मैक्सिमम यूजफुल वर्क चाहिए तो that means आप क्या करिए, आप उस सिस्टम को Dead State पर ले जाइए। तो what do you mean by the dead state? ये Dead State होता क्या है, ये Dead State होता क्या है, इस चीज को हम लोग समझते हैं। तो सबसे पहले हम लोग यहां पर देखते हैं कि sir what is the definition of a dead state. तो Dead State है, अगर हम एक डेफिनेशन के हिसाब से देखते हैं तो Dead State क्या होता है, तो हम लोग यहां पर Dead State बोलेंगे कि गुरुदेव a system is said to be in dead state when it comes in equilibrium, when it comes in equilibrium with surroundings. जब आपका सिस्टम Dead State कब कहलाएगा? जब वो इक्विलिब्रियम हो जाए किसके साथ? सराउंडिंग के साथ। तो that is that means उसको हम लोग क्या बोलते हैं? It is dead state. एक चीज। दूसरी चीज मैंने यहां पर लिखी है कि अवेलेबल एनर्जी और availability of the system is zero, यानी जो डेड Dead State सिस्टम जो होते हैं, यानी डेड सिस्टम जो होते हैं, डेड सिस्टम जो होते हैं उनके पास जो अवेलेबिलिटी होती है वो क्या होती है? जीरो होती है, उनके पास कोई भी अवेलेबिलिटी नहीं होती। ठीक है, अब मैं आपको समझाऊं, जैसे बोले सर एज एग्जांपल हम समझ सकते हैं कि सर एक Dead State हम किसको बोलेंगे या हम लोग डेड सिस्टम किसको बोल सकते हैं कि बेटा जो मेरा आपका जो एटमॉस्फेयर है, आपका जो एटमॉस्फेयर है उसको आप बोल सकते हो कि sir it is a dead state. वो किस स्टेट में है? Dead State में है, एटमॉस्फेयर Dead State में है। क्लियर है? अब सुनो मेरी बात, अब ये टर्म क्यों आई, कैसे आई, ये सारी चीजें हम लोग जानते हैं। आप लोग देखिएगा कि हम लोग क्या करते हैं कि एवरी प्रोसेस या कोई भी जो चीज है वो क्या होती है, वो थोड़ी देर, मतलब एवरी प्रोसेस या every system wants to be comes in equilibrium, वो क्या है, इक्विलिब्रियम में आना चाहता है। ठीक है, और that means हम लोग बात करें कि वो थोड़ी देर में आ, कई that means process जो है वो क्या होती है, थोड़ी देर बाद इक्विलिब्रियम में आ जाती है, और कई जो प्रोसेस हो जाती है वो एक बहुत लंबे समय बाद इक्विलिब्रियम में आ जाती है। वो डिपेंड करता है कि वो नेचर पर डिपेंड करता है कि उसका प्रोसेस का नेचर क्या है। क्लियर है? तो जब वो इक्विलिब्रियम में आ रही है सराउंडिंग के साथ, जब इक्विलिब्रियम में आ रही है सराउंडिंग के साथ, तो उस सिस्टम को, जब सिस्टम जब आपका इक्विलिब्रियम में आ जाता है सिस्टम सराउंडिंग के साथ, तो उस सिस्टम को हम लोग क्या बोलते हैं? That mean there is a dead system, dead system. और उस सिस्टम के स्टेट को क्या बोलते हैं? It is the dead state. ऐसे समझ में नहीं आएगा, समझो।
मैं आपको क्या बोलूं, आपके पास क्या है, suppose hope that we have a गरम चाय ऑफ प्याली, ठीक है, हमारे पास एक गरम चाय की प्याली है। अब उस गरम चाय को जब पीते हैं तो आपको एक एनर्जी मिलती है, ठीक है। अब वो गरम चाय की प्याली है, उसका एक स्टेट है, वो एक सिस्टम हम मान के चल सकते हैं, बिल्कुल सर, उसका एक प्रेशर है, उसका एक टेम्परेचर है, बिल्कुल राइट। तो वो हम बोलते हैं कि हाँ सर एक टेम्परेचर, एक प्रेशर, तो एक स्टेट है, राइट। अब सपोज that उसको हम लोग छोड़ देते हैं, उसको नहीं पीते हैं, उसको रखे रखते हैं, रखे रखते हैं, रखते हैं, तो एक समय ऐसा आएगा कि उसका जो स्टेट होगा वो क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा, यानी उसका, उसका टेम्परेचर और प्रेशर जो है क्या है वो चेंज हो जाएगा, क्योंकि वो ठंडी हो जाएगी। ठंडी कैसे होगी कि सर वो क्या होगी, हीट उसने रिजेक्ट कर देगी, वो ठंडी हो जाएगी। तो मैं बोलूंगा कि जब वो ठंडी हो गई तो उसका टेम्परेचर क्या होगा, बोला sir S is equal to the surrounding temperature, और प्रेशर क्या होगा, is equal to the, is equal to the surrounding temperature. तो वो जो चाय, जब, जब चाय की प्रॉपर्टी सराउंडिंग की प्रॉपर्टी के जब इक्वल हो जाती है तो उस, उस स्टेट को, उस सिस्टम को हम लोग क्या बोलते हैं, it is the dead state और it is the dead system. Clear हो गया? तो एक चाय जब ठंडी हो गई, उसका टेम्परेचर और प्रेशर यानी उसकी प्रॉपर्टी सराउंडिंग के इक्वल हो गई, हो गई, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, it is the dead state और it is the dead system. अब आप सुनो, अब मैंने क्या लिखा, available energy and availability of the system is zero. उस टाइम उस चाय को पियोगे कोई एनर्जी मिलेगी? बोला सर नहीं, पी के फेंक दोगे, नहीं कोई एनर्जी मिली। तो that time जो हमारे पास एनर्जी है, जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर और एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर पर है, जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर और एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर पर है, उसके अंदर कोई अवेलेबल एनर्जी है? बोला सर नहीं, बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि एट एटमॉस्फेरिक प्रेशर वो कैसा स्टेट होता है, Dead State होता है। क्लियर है? अब आप देख सकते हैं कि जब वो चाय जो आपकी थी, जब वो चाय जो आपकी थी उसकी प्रॉपर्टीज बिल्कुल ही एटमॉस्फेयर के बराबर हो गई, तो वो एटमॉस्फेयर के साथ इंटरेक्ट कर सकती है? बोला सर कोई भी इंटरेक्शन नहीं होता। जब कोई इंटरेक्शन नहीं होता है तो उस स्टेट को हम लोग क्या बोलते हैं, Dead State. जैसे एक मरा हुआ आदमी पड़ा हुआ है, उसका इंटरेक्शन जब वो जिंदा रहता है तभी उसका इंटरेक्शन रहता है नेचर के साथ, अगर वो मरा हुआ पड़ा हुआ है तो उसका कोई इंटरेक्शन है नेचर के साथ? नहीं, कोई भी नेचर के साथ उसका इंटरेक्शन नहीं है। उसके लिए कुछ भी होता रहे, कुछ भी हो, मुझे कोई मतलब नहीं है। तो उस स्टेट को क्या बोलते हैं, it is the dead state और it is the dead system. और जब Dead State या डेड सिस्टम होता है उसके अंदर कोई भी अवेलेबल एनर्जी नहीं होती, लाइक हमारा एटमॉस्फेयर। क्लियर है? तो ये हमारा होता है, that means what, बोला sir it is the dead state. A system is said to be in dead state जब सिस्टम क्या आ जाता है, इक्विलिब्रियम में आ जाता है। ऐसे ही आप लोग क्या करते हैं, जैसे आपने देखा कि सर अगर हमारे पास कोई हीट इंजन है और हम जब मैक्सिमम यूजफुल वर्क उससे पाना चाहते हैं तो हम लोग क्या करते हैं, जैसे यही दिखाया मैंने आपको, एक हीट इंजन आपको दिखाया, इसमें क्या है हमारे पास जो मैक्सिमम यूजफुल वर्क कितना मिल सकता है, बोले sir it is one minus T two by T one, यही होगा। लेकिन आप इस वर्क को और बढ़ा सकते हैं, आप इस वर्क को और बढ़ा सकते हैं। कैसे, कैसे बढ़ा सकते हैं कि बोला सर इसका जो हीट रिजेक्शन टेम्परेचर है, इसका जो हीट रिजेक्शन टेम्परेचर जो है वो आप क्या करो, सराउंडिंग टेम्परेचर के बराबर करवा दो। उसका जो हीट रिजेक्शन टेम्परेचर है वो किसके बराबर कर दो, सराउंडिंग टेम्परेचर के बराबर कर दो। तो दैट्स वाई आपका क्या हो जाएगा, आपका और वर्क बढ़ जाएगा। तो दैट मींस ये एक ऐसी कंडीशन होती है कि जितना इंटरेक्शन हम करवा सकते थे उतना हम लोगों ने इंटरेक्शन करवाया, जितना वर्क हम लोग ले सकते थे उतना वर्क हम लोग ले सकते हैं। ये काम बहुत वहां पर आता है कि जब आपको एक मैक्सिमम यूजफुल वर्क देखना है किसी भी प्रोसेस या किसी भी साइकिल के अंदर या किसी भी सिस्टम के अंदर, तो हम लोग क्या करते हैं, उस सिस्टम को Dead State पर ले जाते हैं। तो Dead State का मतलब it is, it is interact with surrounding, उसको सराउंडिंग के टेम्परेचर और सराउंडिंग के प्रेशर के बराबर कर दो उसकी प्रॉपर्टीज को, तो आपको वहां से जो वर्क मिलेगा वो क्या मिलेगा, बोले सर मैक्सिमम यूजफुल वर्क हम लोगों को मिल जाएगा। तो सिस्टम को क्या बोला जाता है, it is the dead state. और आपने अवेलेबल एनर्जी जब आपने पढ़ी होगी तो वहां पर एक बहुत अच्छी सी डेफिनेशन यहां पर आपने देखी होगी क्या, कि sir maximum useful work that can be obtain, या दैट मींस ऐसे अवेलेबल एनर्जी है, यहां पर आप और भी लिख सकते हो दैट इज व्हाट, बोला sir it is the exergy, exergy भी मेनली दैट मींस यही होता है। उसके बाद आपने सुना होगा अवेलेबिलिटी, अवेलेबिलिटी। तो हमारी जो एक्सर्जी, अवेलेबिलिटी और अवेलेबल एनर्जी है कब मिलती है, क्या होता है वो, तो बोला सर हम लोग कहते हैं it is the maximum useful work that can be obtain from a cycle in which the systems comes to equilibrium, system comes to equilibrium with surrounding और अटेन Dead State. क्लियर है? तो होप सो मेरे बच्चे आप लोगों को that means dead state clear हो गया होगा कि Dead State क्या होता है। आप कभी कंफ्यूज नहीं होगे कि Dead State क्या है। सिर्फ आपको याद रखना है एक मरा हुआ आदमी वो किस स्टेट में है, बोला वो Dead State में है। That means it is not interact with nature, वो सर नेचर के साथ कोई भी इंटरेक्शन नहीं है। या हम लोग कह सकते हैं जिस सिस्टम का इंटरेक्शन सराउंडिंग के साथ खत्म हो जाता है, अगर वो सराउंडिंग के साथ इंटरेक्ट नहीं कर पा रहा है या उसकी प्रॉपर्टीज सराउंडिंग की प्रॉपर्टीज के बराबर हो गई हैं, तो वो सिस्टम किस स्टेट में है, डेड सिस्टम में है। या उसका जो स्टेट है वो कैसा है, बोला सर वो Dead State है। तो होप सो आप लोगों को क्लियर हुआ होगा कि Dead State क्या होता है। तो ऐसे ही वीडियो अच्छा लगा तो लाइक जरूर कीजिएगा और पहली बार अगर चैनल देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब किए। तो आज के लिए इतना ही, मिलता हूं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए राम राम, नमस्कार।